Hello everyone, welcome to our channel physical education with me. तो आज हमारा जो हम 5 क्वेश्चन 20 कंसेप्ट सीरीज है, हमारा फिफ्थ पार्ट है पार्ट है जिसके अंदर हम HTET 2019 TGT previous year question paper को सॉल्व कर रहे हैं, वो भी प्योरली कंसेप्ट क्लियर करके। तो जो भी हमारे चैनल पे नए आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा ताकि आपको हमारी लेटेस्ट वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिलती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है old oldest school of philosophy in physical education, naturalism, idealism, realism और प्रैग्मेटिज्म। तो आप हमें राइट आंसर बताएंगे एंड हमारा राइट आंसर है नेचुरलिज्म। नेचुरलिज्म सबसे ओल्डेस्ट स्कूल है फिलोसफी का Physical Education में, और इसको याद करने का सबसे आसान तरीका है कि नेचर नेचर दुनिया में सबसे पहले आया है, तो नेचुरलिज्म सबसे पुराना स्कूल है। जो नेचुरलिज्म है ओल्डेस्ट स्कूल है फिलोसफी का, और ये किसने दिया है? रूसो ने, ठीक है, रूसो ने दिया है। उसके बाद आइडियलिज्म, आइडियलिज्म किसने दिया है? प्लेटो, जिन्होंने किसकी बात की है? ट्रुथ, ब्यूटी एंड गुडनेस की। उसके बाद हमारा रियलिज्म है, रियलिज्म दिया है अरस्तु ने, ठीक है, अरिस्टोटल। देन हमारा लास्ट है प्रैग्मेटिज्म। प्रैग्मेटिज्म को हम एक्सपेरिमेंटिज्म और डिविज्म भी बोलते हैं, जो किसने दिया है? जॉन ड्यू, जिसके अंदर जो मेन जाने जाते हैं प्रैग्मेटिज्म के जॉन ड्यू, जिनके बाद ही डिविज्म नाम रखा गया है प्रैग्मेटिज्म का। और इसके अलावा विलियम जेम्स, हैरिस्टस एंड बिकोन, ठीक है, एफ बिकोन, फ्रांसिस बिकोन, ये सब इसके अंदर आते हैं। देन हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the range of haemoglobin in healthy women. ठीक है, सबसे पहले हमें क्वेश्चन अच्छे से पढ़ना चाहिए, किसका पूछा है इसके अंदर, हेल्दी वुमेन का। तो राइट आंसर है 12 से 15.5 ग्राम पर डेसीलीटर। ठीक है, ट्वेल्व, ट्वेल्व से 15.5 ग्राम्स पर डेसीलीटर। तो देखिए मेल के अंदर कितना होना चाहिए, सबसे लो मतलब कम से कम कितना चाहिए, 13.5, और हाई से हाई 17.5, जो आप कह सकते हैं कि लगभग जो फर्स्ट ऑप्शन है ये किसके लिए है, मैन के लिए। ठीक है, उसके बाद फीमेल में कितना होना चाहिए, जो अभी बताया है 12 से लेके 15.5 तक, और अप्रोक्स, ठीक है, एक्सेप्टेबल फॉर डोनेशन, जो डोनेशन दे सकते हैं ब्लड का, कहाँ कितने वाला दे सकते हैं, जिसके अंदर थर्टी, थर्टीन प्लस मैन में और 12.5 प्लस किसमें और फीमेल में, वो क्या कर सकते हैं, डोनेशन दे सकते हैं ब्लड का। यहाँ पे भी देख लीजिए, अगेन यही बताया कि मैन का कितना है, 13.5 से लेके 17.5 ग्राम पर डेसिमल, एंड वुमेन का कितना है, ट्वेल्व पॉइंट ट्वेल्व से लेके 15.5 ग्राम पर डेसिमल। आप यहाँ पे भी देख सकते हैं और भी अडल्ट मेल के अंदर कितना है, फीमेल के अंदर कितना है, ठीक है। उसके बाद चाइल्ड के अंदर, ठीक है, बेबी के अंदर जो थ्री मंथ का है और न्यू बोर्न के अंदर, ठीक है, ये आप देख सकते हैं न्यू बोर्न के अंदर 15 से 21, फिर जो थ्री मंथ का बेबी होता है नाइन से ट्वेल्व, नाइन पॉइंट फाइव से ट्वेल्व पॉइंट फाइव, चिल्ड्रन का है 11 से 13.5, अडल्ट फीमेल का है यहाँ से यहाँ 11.5 लिखा है बट यहाँ 12 से 15.5 और मेल का है 13.5 से 17.5। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपके एक क्वेश्चन के अंदर आपके कितने सारे कंसेप्ट क्लियर हो गए हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है who is the author of Yoga Pradeep. ठीक है, योग प्रदीप के ऑथर कौन है? पतंजलि, श्री अरविंद, कपिल मुनि या फिर ऋषि वत्स्यम, वत्स्यायन। ठीक है, तो राइट आंसर है हमारा यस श्री अरविंद। हमारा राइट आंसर है श्री अरविंद। जो महर्षि पतंजलि जी हैं उन्होंने क्या लिखा हुआ है कि उन्होंने लिखा है योग सूत्र के बारे में। ठीक है, उसके बाद हमारे श्री अरविंद जो किसके राइटर हैं? योग प्रदीपिका के, जिनको लाइट ऑन योग भी बोला गया है। योग प्रदीप का दूसरा नाम क्या बोलते हैं? लाइट ऑफ, लाइट ऑन योग। उसके अलावा श्री अरविंद जी के बहुत सारी बुक्स हैं जैसे लाइफ डिवाइन, ठीक है, इंटरनल योग, सावित्री, एसे ऑन गीता और भी बहुत सारी हैं। लेटर ऑन योग इसके अंदर पार्ट है 1 2 3, बेसिस ऑफ योग, ठीक है, सिंथेसिस ऑफ योग, बहुत सारी बुक्स लिखी है इन्होंने। उसके बाद है कपिल मुनि। कपिल मुनि को, कपिल मुनि है जो, उनको क्या बोलते हैं? वैदिक सेग। ठीक है, कपिल मुनि को किसका क्रेडिट जाता है? उन्होंने क्या लिखा है? समख्या सूत्रा। क्या लिखा है इन्होंने? समख सूत्रा। ठीक है, महर्षि पतंजलि जी ने लिखा है योग सूत्रा और कपिल मुनि ने लिखा है समख सूत्रा, जिसको हम कपिला सूत्रा भी बोलते हैं। उसके बाद आता है हमारे वत्स्यायन। ठीक है, ऋषि वत्स्यायन, इन्होंने सबको ही, ये तो मोस्टली सभी यंगस्टर्स को पता होगा कि इन्होंने क्या लिखा है, कामा सूत्रा। ठीक है, जो हमारी ह्यूमन सेक्सुअलिटी से रिलेटेड है, ये किन्होंने लिखा है? ऋषि वत्स्यायन ने। ठीक है, ये इंडियन फिलोसोफर हैं बहुत बड़े, जिन्होंने क्या, कौन सी बुक लिखी है? कामा सूत्रा। तो यहाँ पे आप मेन देख सकते हैं, पतंजलि जी ने योग सूत्रा, कपिल मुनि ने समख्या सूत्रा और ऋषि वत्स्यायन ने क्या लिखा है? कामा सूत्रा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है स्मैटोट्रोपिन। स्मैटोट्रोपिन को का दूसरा नाम क्या है? ठीक है, स्मैटोट्रोपिन का दूसरा नाम क्या है? Growth hormone, body type, fat hormone या फिर पेन किलर। ठीक है, तो राइट आंसर है हमारा यस, राइट आंसर है हमारा ग्रोथ हार्मोन। सोमैटोट्रोपिन का नाम दूसरा क्या है? Growth hormone. ग्रोथ हार्मोन को जीएच से भी जानते हैं, ठीक है, जीएच मतलब ग्रोथ हार्मोन, सोमैटोट्रोपिन ये क्वेश्चन में ही है, और इसको ह्यूमन ग्रोथ हार्मोन भी बोल सकते हैं या फिर एच जी एच, कई बार शॉर्ट फॉर्म भी पूछ लेते हैं, ठीक है। जैसे एक बार क्वेश्चन एग्जाम में आए थे कि आर ओ एम किससे रिलेटेड है, ठीक है, तो कई बच्चे क्या सोचते हैं कि रोम रैम कंप्यूटर से रिलेटेड है, नहीं, ये किससे है? रेंज ऑफ मोशन से, जो किससे रिलेटेड है? फ्लेक्सिबिलिटी से। उसके बाद है हमारा बॉडी टाइप, ठीक है, बॉडी टाइप नाम से ही पता है, शेल्डन के द्वारा दिया गया था, जिसके अंदर उन्होंने एंट्रो एक्टोमॉर्फी, एंडोमॉर्फी और मेसोमॉर्फी के बारे में बताया था। देन हमारा fat hormone, fat hormone leptin hormone से भी जाना जाता है। लिप्टिन इज अ हार्मोन, ठीक है, जो क्या प्रोड्यूस करता है, प्रोड्यूस सॉरी किसके द्वारा प्रोड्यूस किया जाता है? फैट सेल्स के द्वारा, जो किसमें इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है? रेगुलेट फैट स्टोरेज, ठीक है। लिप्टिन, लिप्टिन क्या है? एक हार्मोन है, कौन सा? फैट हार्मोन, सबको ही पता है। लिपिड, लिपिड, ठीक है, लिपिड किसको बोलते हैं? फैट को, ठीक है। तो लिप्टिन हार्मोन है जो फैट सेल के द्वारा प्रोड्यूस किया जाता है। यस, हमारा लास्ट क्वेश्चन है समतम योग उच्यते, ये डेफिनेशन कहाँ पे मेंटेन है? रामायण में, गीता में, अष्टांग योग में या फिर इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में? तो हमारा right answer is yes Gita. समते योग उच्चत्या में किसमें लिखा हुआ है? गीता में। देखिए आप खुद ही अपने आप इसको एलिमिनेट भी कर सकते हैं। रामायण में योग के बारे में ऐसा कुछ नहीं लिखा है। अष्टांग योग में लिखा हुआ है कि योग है चित्त वृत्ति निरोधक, ठीक है, ये अष्टांग योग में लिखा है। और इंडियन कॉन्स्टिट्यूट तो बिल्कुल रिलेटेड नहीं है, तो क्या बचता है? गीता। तो देखिए लॉर्ड कृष्णा ने कहा है समतव योग उच्चत्या में, समतव मतलब बैलेंस स्टेट, ठीक है, कहा गया है सेट टू योगा को क्या कहा गया है? बैलेंस स्टेट। योगा क्या है? एक बैलेंस स्टेट है, किसके अंदर? बॉडी के अंदर और माइंड के अंदर। Yoga is a balance state of emotions, और किसके अंदर? इमोशंस के अंदर, और थॉट्स, जो भी हमारे इंटेलेक्ट है, थॉट्स हैं, उनके अंदर। क्या कह सकते हैं, क्या बना के रखता है ये हमारे माइंड में कि जो सिचुएशंस होती हैं इक्विलिब्रियम, बैलेंस बनाए रखती है। कौन? योग। उसके बाद अष्टांग योग की बात करें तो अष्टांग योग में क्या लिखा हुआ है? योग चित्त वृत्ति निरोधक, किसमें लिखा है? ये योग सूत्रा में लिखा हुआ है, ठीक है। पतंजलि जी ने ये डिफाइन किया है कि योग चित्त वृत्ति निरोधक, चित्त का मतलब हमारे माइंड से है, वृत्ति का मतलब फंक्शन ऑफ माइंड, जो भी हमारे माइंड के अंदर आता है जाते हैं, जो हमारे थॉट्स हैं। निरोधक मतलब कंट्रोल करना, कि योग क्या करता है, हमारे माइंड के अंदर जो हमारी थिंकिंग है, जो फंक्शनिंग है, उनको क्या करता है, कंट्रोल करता है। उन जो उन पे क्या बनाता है, मतलब योग चित्र वृत्ति निरोधक, उन पे कंट्रोल करता है कौन, योग। तो हमारे यहाँ पे 5 क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। आई होप आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो लग, अच्छी लगी है तो लाइक करना मत भूलिएगा और अपना इम्पोर्टेंट फीडबैक जरूर दीजिए, बिकॉज आपका फीडबैक हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इससे ही हम मोटिवेट होते हैं। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। और सबसे मेन चीज़, TELEGRAM चैनल ज्वाइन कर लीजिए, यहाँ पे आपको बहुत सारी पीडीएफ मिलती है, वीडियोस जो भी हमारी यूट्यूब पे डलती हैं, यहाँ पे एमसी क्वेश्चंस भी आपको प्रोवाइड किए जाते हैं और other important information related to physical education. Thank you so much. Learn together and start from now.